जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं चैप्टर एमीन से बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन जिसको बोलते हैं Hoffmann Bromide Degradation. तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं और जानते हैं क्या होता है Hoffmann Bromide Degradation reaction के अंदर।
Conversion of primary amide to primary amine having one carbon atom less on heating with the mixture of bromine and KOH.
बच्चों Hoffmann Bromide Degradation में प्राइमरी एमाइड को ब्रोमीन और KOH के मिक्सचर के साथ हीट करते हैं, जिससे हमारा एमाइड जो है प्राइमरी एमीन में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्राइमरी एमीन में पेरेंट एमाइड से एक कार्बन कम होता है। ये देखिए यहाँ पे कार्बोनिल कार्बन जो है, ये वाला कार्बन यहाँ पे मिसिंग है, बाहर निकल गया है। इसका मतलब कि एमीन के अंदर एक कार्बन कम हो गया है और वो रिएक्शन जिसके अंदर कार्बन कम हो जाते हैं वो रिएक्शन कहलाती है डिग्रेडेशन, और जिस रिएक्शन के अंदर कार्बन बढ़ते हैं वो कहलाती है अपग्रेडेशन। तो बच्चों इस रिएक्शन के अंदर पेरेंट कंपाउंड में एक कार्बन कम हुआ है, इसलिए Hoffmann Bromide Degradation इसको बोला जाता है। क्या आपको क्लियर है? तो अगर कोई आपको पूछे कि भाई बताओ Hoffmann Bromide Degradation reaction क्या होती है, तो आप बता सकते हैं कि वो रिएक्शन जिसमें प्राइमरी एमाइड को ब्रोमीन और KOH के साथ हीट करके एक कार्बन कम वाले एमीन में कन्वर्ट किया जाता है, वो रिएक्शन कहलाती है Hoffmann Bromide Degradation. क्लियर है आपको? तो आइए बच्चों अब एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो प्राइमरी एमाइड है ये हमारा प्राइमरी एमीन में कन्वर्ट हो गया है। बस यहाँ पे एक चेंज किया है कि KOH की जगह हमने NaOH ले लिया है। दोनों ही स्ट्रॉन्ग एल्कली होती हैं बच्चों, और ये हमारा बन गया है एक कार्बन कम वाला प्राइमरी एमीन। आइए बच्चों अब लोग रिएक्शन मैकेनिज्म की हेल्प से हम लोग ये क्लियर करते हैं कि यहाँ पे डिग्रेडेशन होता कैसे है। It means कि यहाँ पर ये वाला कार्बन जो एमाइड का है ये एमीन में नहीं होता है, तो जाता कहां है? तो आइए जानते हैं। Step one, formation of amide anion intermediate. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एमाइड में जो N atom है इसके एडजेसेंट पे कार्बोनिल इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप लगा है, जिसकी वजह से एमिनो की दोनों H जो हैं बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाते हैं। नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, हेटेरोलिटिक क्लीवेज होगा, ये बॉन्ड टूट जाएगा और इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जो है वो नाइट्रोजन पे चले जाएंगे। क्या आपको क्लियर है? तो जब यहां से H निकलेगा तो वो H plus form में बाहर निकलता है। जो आपने यहाँ बेस लिया है NaOH या KOH, उसका OH माइनस यहाँ से H को H plus form में बाहर निकालता है। H plus OH minus के साथ कंबाइन होके वाटर बना के साइड प्रोडक्ट बना के बाहर निकल जाता है। क्लियर है आपको? यहाँ पे माइनस एच टू का मतलब है कि ये साइड प्रोडक्ट है।
और देखिए बचा क्या, ये इलेक्ट्रॉन तो नाइट्रोजन पे चले गए तो नाइट्रोजन पे चार्ज कौन सा आएगा, माइनस, और ये बन गया आपका एमाइड एनायन। क्लियर है आपको? Step two, formation of N bromo amide. बच्चों दूसरे स्टेप में पहले स्टेप में बने एमाइड एनायन ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करता है। ब्रोमीन में इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट से हेटेरोलिटिक क्लीवेज होगा, ये B R B R minus बना के बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे बी आर पे आएगा प्लस चार्ज। क्या आपको क्लियर है कि बॉन्ड क्लीवेज जो हो रहा है वो हेटेरोलिटिक हो रहा है। ये बी आर प्लस यहाँ पे नाइट्रोजन के साथ कंबाइन हो जाएगा, बॉन्ड बनाएगा और ये आपको कहलाएगा N bromo amide compound. Step third, generation of N bromo amide anion intermediate. Step third में एन ब्रोमो एमाइड जो होता है दोबारा बेस के साथ रिएक्ट करेगा और आप जानते हैं बेस को प्रोटॉन पसंद है तो यहाँ पे हेटेरोलिटिक क्लीवेज होगा, एनएच के सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन पे शिफ्ट हो जाएंगे, एच यहाँ से H plus form में बाहर निकलेगा जिसको OH माइनस बाहर निकालने में हेल्प करता है, OH माइनस के साथ कंबाइन हो जाएगा और वाटर साइड प्रोडक्ट बाहर निकल जाएगा। तो देखिए बचा क्या, R C O N minus B R, N bromo amide anion बन गया है स्टेप थ्री में। Step four, rearrangement leads to isocyanate. बच्चों आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एन ब्रोमाइड एनायन बना हुआ है जो स्टेप थ्री से आपको मिला था। यहाँ पे रीअरेंजमेंट होता है, बी आर जो है हेटेरोलिटिक क्लीवेज होता है, बी आर माइनस बना के बाहर निकल जाता है। सेम टाइम यहाँ पे नाइट्रोजन का जो एनायनिक चार्ज है यहाँ पर कॉन्जुगेशन की वजह से शिफ्ट होता है और यहाँ से ये एल्काइल ग्रुप जो है यहाँ पर नाइट्रोजन पे शिफ्ट होता है। तो यहाँ पर रीअरेंजमेंट होता है जिससे यहाँ पर बनेगा R N double bond C O. Clear है? और ये कंपाउंड कहलाता है एल्काइल आइसोसाइनेट इंटरमीडिएट। क्लियर हुआ आपको? Step five, hydrolysis of isocyanate to give carbamic acid which decomposes to give primary amine. Step four में बना हुआ हमारा एल्काइल आइसोसाइनेट जो होता है बच्चों ये बहुत जल्दी रिएक्शन करता है वाटर के साथ। जैसे ही आप यहाँ पे वाटर मिलेगा इसको ये ब्रेक डाउन हो जाए। बच्चों यहाँ यहाँ पर स्टेप फोर में बना हुआ आइसोसाइनेट वाटर के साथ रिएक्शन करता है और एक less stable unstable carbamic acid बनाता है। बच्चों जिस जब हम किसी कंपाउंड को स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते हैं तो समझ जाइएगा कि वो अनस्टेबल या लेस स्टेबल होता है। तो ये जो कंपाउंड बना है ये हमारा कार्बामिक एसिड होता है। यहाँ पे रिएक्शन कुछ इस तरीके से होती है, जो देखना चाहे उनके लिए कुछ ये है। क्लियर हुआ आपको, जिससे लेस स्टेबल कार्बामिक एसिड बनता है और ये बाद में ब्रेक डाउन हो जाता है प्राइमरी एमीन और कार्बन डाइऑक्साइड में। आप देख पा रहे हैं कि यहां पर ये वाला ग्रुप नहीं है, ये वाला कार्बन यहां से बाहर निकल गया है कार्बन डाइऑक्साइड बना के। क्या आपको क्लियर है?
तो ये रिएक्शन इसलिए कहलाती है डिग्रेडेशन क्योंकि यहां पर स्टार्टिंग मटेरियल के कंपैरिजन में प्रोडक्ट जो आपका एमीन बनता है उसमें एक कार्बन कम हो जाता है। तो यहां पे एक सवाल मैं आपसे पूछता हूं, जरा सोच के बताइए कि हॉफमैन ब्रोमाइड रीअरेंजमेंट या डिग्रेडेशन में जो हमारा एमाइड ग्रुप होता है उसका कार्बन किस फॉर्म में बाहर निकलता है? जी हां, सही जवाब दिया, कार्बन डाइऑक्साइड गैस फॉर्म में ये बाहर निकल जाता है। तो बच्चों ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो अगर आपको मैकेनिज्म क्लियर हो जाती है, रिएक्शन क्लियर हो जाती है, तो उससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आए आप उसको छोड़ के नहीं आएंगे। चलिए अब टाइम हो गया है प्रैक्टिस प्रॉब्लम का। जितना आपने सीखा है, जाना है, उसको लगाने का समय आ गया है। तो चेक कीजिए अपने आप को और आंसर दीजिए। Find the product in the following reaction. बच्चों दो क्वेश्चन दिए हैं, दोनों क्वेश्चन जो है Hoffmann Bromide Degradation के हैं, ये एमाइड्स हैं। बस आपको यहाँ पे ये बताना है कि बनने वाले प्रोडक्ट का नाम क्या होगा, वो कैसा दिखाई पड़ेगा। तो चलिए वेट कर रहा हूं मैं आपके आंसर के कमेंट सेक्शन में, जल्दी से भेजिए और देखते हैं किसका कितना सही आता है। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा।